Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज हम करेंगे class twelfth business studies chapter six staffing का लेक्चर नंबर वन। आज के लेक्चर में जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो होगा meaning, definition, need and staffing as a part of human resource management. आज के लेक्चर को शुरू करने से पहले हम फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट क्या होते हैं। ऐसे फंक्शंस, ऐसे रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो हर ऑर्गेनाइजेशन की मैनेजमेंट को फॉलो करनी पड़ती है या अपने मद्देनज़र ध्यान में रखनी पड़ती है, उनको हम क्या कहते हैं? Functions of management. जो पहला फंक्शन आता है वो आता है प्लानिंग। प्लानिंग क्या होता है? यह एक बेसिक फंक्शन होता है हर मैनेजमेंट का, जिसका मतलब होता है कि फ्यूचर में क्या चीज़ होने वाली है उसको ध्यान में रखते हुए हम अपने कोर्स एंड एक्शंस को क्या कर सके, डिसाइड कर सकें। उसको हम क्या बोलते हैं? प्लानिंग बोलते हैं। प्लानिंग हमें हेल्प करता है what to do, when to do and how to do में, कि हमें क्या करना चाहिए, कब करना चाहिए और कैसे कोई कार्य करना चाहिए। उसमें जो हमें हेल्प करता है वो क्या कहलाता है? प्लानिंग। प्लानिंग एक और भी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। ये हमें हेल्प करता है कि जहाँ पर हम हैं वहाँ से हमें कहाँ पर पहुँचना है, वहाँ तक पहुँचाने में भी क्या हेल्प करता है, आपकी प्लानिंग हेल्प करती है। जैसे आपके एग्जाम्स आते हैं तो आप क्या करते हैं, आप अपने सारे शेड्यूल को सेट करते हैं कि आपको किस किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है और कौन से सब्जेक्ट को कितने डे, कितने दिन स्टडी करके कंप्लीट करके रख देना है, ताकि आपको एग्जाम टाइम में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो वो क्या कहलाता है? प्लानिंग, कि आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन पहले से ही करके रख रहे हैं कि आपको एग्जाम टाइम पे कुछ भी इशू ना हो। तो what is this? That is planning. Planning एक सिस्टमैटिक थिंकिंग होती है। प्लानिंग एक सिस्टम से चलने वाली थिंकिंग होती है, उन तरीकों की जो आपको, जो गोल्स आपके माइंड में हैं उनको आप अचीव कर सको, उसमें हेल्प करे, उसको क्या कहते हैं हम? प्लानिंग करते हैं। प्लानिंग ये भी हेल्प करता है कि जितने भी आपके ऑर्गेनाइजेशन में human resources as well as non human resources हैं उनको भी क्या कर सके, मैनेजमेंट प्रॉपर अच्छे से यूटिलाइज कर सके। ये एक ऐसा फंक्शन होता है मैनेजमेंट का जो हर लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे चाहिए होता है, चाहे वो अपर लेवल हो, चाहे वो मिडिल लेवल हो, चाहे वो लोअर लेवल हो। हर लेवल ऑफ मैनेजमेंट में प्लानिंग का होना बहुत ज़रूरी है। अगर प्लानिंग ही अवेलेबल नहीं होगी तो वो ना तो अपने गैप को ब्रिज कर पाएंगे कि उन्होंने क्या सोचा था, ना ही वो अपने गोल्स को अचीव कर पाएंगे कि जो उनके माइंड में था उन्होंने ये सोचा था कि वो इस तरीके से प्रोडक्शन करेंगे या ये गोल अचीव करेंगे, वो भी गोल अचीव नहीं हो पाएगा। तो पहला फंक्शन होता है प्लानिंग। I hope आपको प्लानिंग क्या होता है उसका एक पॉइंट ऑफ व्यू या थोड़ा सा Meaning अच्छे से समझ में आ गया होगा। सेकेंड फंक्शन जो आता है वो आता है हमारा ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है? अब आपने प्लान कर लिया कि आपको क्या करना है, कब करना है और कैसे करना है। आपने ये भी डिसाइड कर लिया कि आप अपने ह्यूमन रिसोर्सेज और नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज को किस के अकॉर्डिंग यूटिलाइज करोगे। अब उन सब चीज़ों को ऑर्गेनाइज भी तो करना पड़ेगा ना, एक एक सिस्टमेटिक मैनर में भी तो आपको उसको रखना पड़ेगा, तभी तो आप करोगे। ऐसा तो है नहीं कि आप ए टू जी में से जी वाली चीज़ को पहले कर देंगे और ए वाली चीज़ को सबसे लास्ट में करेंगे, ऐसा नहीं होता है। जैसे कपड़ा बनाने के लिए सबसे पहले थ्रेड होना चाहिए, तभी आप क्या कर पाओगे, क्लोथ को बिल्डअप कर पाओगे। वैसे ही एक मैनेजमेंट को अपने प्लान को सक्सेसफुल करने के लिए हर चीज़ को एक ऑर्गेनाइज्ड वे में क्या कर, एक ऑर्गेनाइज्ड वे में क्या करना पड़ेगा, सेट करना पड़ेगा। तभी एक ऑर्गेनाइजेशन ने जो डिटरमाइंड गोल्स हैं, उनके प्री डिटरमाइंड गोल्स हैं या डिजायर्ड गोल्स हैं, वो उसको हासिल कर पाएगी। जो हमारा ऑर्गेनाइजिंग का प्रोसेस होता है वो क्या इन्वॉल्व करता है, आइडेंटिफिकेशन एक्टिविटीज की कौन सी एक्टिविटी हमें सिलेक्ट करनी चाहिए जो हमें बेनिफिट करेगी, उन एक्टिविटीज को किस तरीके से हमें ग्रुप में डिवाइड करना चाहिए कि कौन सी एक्टिविटी कौन सा लेवल ऑफ मैनेजमेंट या कौन से वर्कर्स संभालेंगे। उसके बाद असाइनमेंट करना कि हमने डिसाइड कर लिया कि ग्रुप एक्टिविटी ग्रुप में डिवाइड कर दी जाएगी, उसके बाद कौन से लोग कौन सा रोल प्ले करेंगे वो भी किसका काम होता है, ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट का काम होता है। Delegation of authority and create responsibility, authority को डेलीगेट करना कि आपका काम देना आपको, आप उसको किस तरीके से करवा रहे हो, और रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी क्रिएट करना कि who is responsible to whom. अगर मैंने आपको कोई काम दिया है तो आप किसको रिस्पॉन्सिबल हो, मेरे को, और मैं किसके, मैं किसकी जवाबदेही हूँ, जो जिस जो अपर मैनेजमेंट मेरे ऊपर होगी उसके लिए। उन सारी एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करना भी किसके अंडर आता है, ऑर्गेनाइजिंग के अंडर आता है। आज का जो टॉपिक है वो क्या है, staffing. तो staffing को समझने से पहले आपको एक इंसाइट पता होना चाहिए कि प्लानिंग क्या होता है और ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है। अब आपने प्लान कर लिया कि आपको क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है। अब आपने ऑर्गेनाइज कर लिया कि आप इस तरीके से सारी फाइनेंशियल और फिजिकल एक्टिविटीज को डिवाइड करोगे, लेकिन अब उन फाइनेंशियल और फिजिकल एक्टिविटीज को भी तो लाइफ में लाने के लिए आपको मैन पावर की जरूरत होएगी ना, ह्यूमंस की जरूरत होएगी। तो वो, वो काम जो होता है, वो फंक्शन जो होता है, वो किसके अंडर आता है, आपका staffing के अंडर आता है, जो हमारा चैप्टर है। Staffing का मतलब होता है कि जो वेरियस पोजीशंस आपकी ऑर्गेनाइजेशन में हैं उनको उन सुटेबल पर्सन से, उन सुटेबल ह्यूमन बीइंग से, इंडिविजुअल से फिल करना जो उस प्लेस के लिए राइट फिट बैठता है, उसको क्या कहते हैं हम, staffing कहते हैं। Staffing involves finding the right person for right job, having the right qualification, doing the right job at the right time. Staffing क्या होता है? सही बंदे को सिलेक्ट करना, सही जॉब के लिए सिलेक्ट करना, उसकी क्वालिफिकेशन उसके अकॉर्डिंग होना, और वो उस काम को जिसके लिए उसको हायर किया गया है, जो जॉब उसको असाइन की गई है, वो उसको सही टाइम पे कंप्लीट कर दे। वो फंक्शन किसके अंडर आता है हमारा मैनेजमेंट फंक्शन के, वो आता है staffing के अंडर।
It is an important function of human resource management. ये H R M human resource management का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है, जैसे कि प्लानिंग और ऑर्गेनाइजिंग भी है। The staffing function of management pertains to recruitment, selection, training, development, appraisal and remuneration, remuneration of personnel. जो staffing function होता है वो रिक्रूटमेंट कि किस तरीके से वो अपने जो कंसर्न्ड पोजीशन है, वेकेंट पोजीशन है, उसको किस तरीके से रिक्रूट करेंगे, कॉलेज से रिक्रूट करेंगे, वॉक इन इंटरव्यूज लेंगे, एप्लीकेशंस विड्रॉ करेंगे, न्यूज़पेपर में एडवर्टाइज करेंगे, वो सब भी किसका काम होता है, staffing फंक्शन का ही काम होता है। फिर जितनी एप्लीकेशंस उनके पास आएंगी उनमें से किसको उन्होंने सेलेक्ट करना है, क्या क्राइटेरिया उनको रखना है, किस बेसिस पे वो सिलेक्शन करेंगे, वो भी किसका फंक्शन होता है, staffing का। उसके बाद जो रिक्रूट हो गए हैं या जो सेलेक्ट हो गए हैं उनको किस तरीके से ट्रेनिंग देनी है, क्या उनकी डेवलपमेंट स्किल्स होनी चाहिए, किस तरीके से उनको मोटिवेट किया जाए, वो भी किसके अंडर आता है, staffing के अंडर। उसके बाद अब कोई आप किसी ने आप आपने किसी को जॉब पे रखा है तो ऑब्वियसली वो काम करेगा तो आप वो, वो क्या एक्सपेक्ट करेगा कि आप उसको अप्रेज करोगे, उसका पैसा भी इंक्रीज करोगे, सैलरी। तो ये भी किसका काम होता है, staffing का काम होता है। According to Koontz and O'Donnell, the managerial function of staffing involves manning the organizational structure through proper and effective selection, appraisal and development of personnel to fill the roles designed into the structure. According to Koontz and O'Donnell क्या कहते हैं कि जो मैनेजरियल फंक्शन है staffing, वो ऐसा फंक्शन है जिसमें जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर में वैकेंट पोजीशंस है, जॉब्स निकली हैं, उनको मैनिंग करना, मैनिंग यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स को हायर करना इतना इफेक्टिवली कि वो जो रोल्स हैं, वो जो पोजीशंस हैं जो वेकेंट है वो क्या हो जाए, फिल हो जाए और एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर कंप्लीट हो जाए। फिर आता है फीचर्स ऑफ staffing कि क्या staffing के क्या फीचर्स हैं। पहला है इंपॉर्टेंट, ये एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है। दूसरा है man power and human resources, ये मैन पावर और ह्यूमन रिसोर्सेज से रिलेटेड है। आप कितनी भी टेक्नोलॉजी ले आइए लेकिन उस, उस मशीनरी को हैंडल करने के लिए आपको एक इंडिविजुअल की ज़रूरत हो ही, होगी ही होगी। तो वो इंडिविजुअल हायर करने का काम किसके अंडर आता है, staffing के अंडर। Getting right type of persons on right job, staffing ये भी ध्यान रखता है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट ये भी ध्यान रखती है कि हम सही बंदे को सिलेक्ट करें सही जॉब के लिए। Last but not the least, it is a pervasive function. Pervasive का मतलब होता है ऐसा फंक्शन जो हर लेवल ऑफ मैनेजमेंट में रिक्वायर्ड होता है, उसको हम बोलते हैं परवेसिव इन नेचर। और ये एक ऐसा फंक्शन है जो हर लेवल के मैनेजर्स को ध्यान में रखना होता है, क्योंकि मैनेजर्स को ही पता है कि क्या काम किस तरीके से होना है और उसके लिए किस बंदे को हमें हायर करना चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, क्या क्वालिटी होनी चाहिए। तो इसीलिए ये एक परवेसिव फंक्शन होता है। I hope आपको Meaning, definition और फीचर्स ऑफ staffing अच्छे से समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट हमारा जो आता है need and importance of staffing, कि क्यों, वाई staffing, staffing जरूरी क्यों है। सबसे पहला point, efficient performance of other functions. अगर आपके पास staffing अच्छी होगी, आपने राइट पर्सन को सिलेक्ट किया होगा राइट जॉब के लिए, तो ऑब्वियसली कि जो बाकी फंक्शंस है मैनेजमेंट के, प्लानिंग और ऑर्गेनाइजिंग, वो भी क्या हो पाएंगे, इम्प्लीमेंट हो पाएंगे। क्योंकि अगर आप अच्छे बंदों को हायर ही नहीं करोगे, क्वालिटेटिव, क्वांटिटेटिव और एजुकेशनल बंदों को, राइट पर्सन को हायर ही नहीं करोगे राइट प्लेस के लिए, तो आपका जो प्लान है, जो आपने प्लान किया था प्लानिंग के अंडर कि आपको क्या प्रोड्यूस करना है, किस तरीके से करना है, कब करना है, वो आप अचीव ही नहीं कर पाओगे। और जो आपने डिवीजन किया था कि आप किस तरीके से ऑर्गेनाइज करोगे अपनी सारी एक्टिविटीज को ऑर्गेनाइजिंग के अंडर, वो भी आप नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए staffing क्या करता है, staffing सपोर्ट करता है किसको, प्लानिंग और ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन को। नेक्स्ट आता है effective use of technology and other resources. हमें पता है कि टेक्नोलॉजी और रिसोर्स, टेक्नोलॉजी और staffing क्या होते हैं, आपस में लिंक्ड होते हैं। एक ह्यूमन ही ऐसा फैक्टर है जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को अच्छे से समझ के उससे कैपिटल जनरेट कर सकता है। तो इसीलिए मैनेजमेंट को इंश्योर करना चाहिए कि वो राइट पर्सन को राइट प्लेस पे ही क्या करे, सेलेक्ट करे, ताकि वो staffing फंक्शन को अच्छे से परफॉर्म कर पाए। थर्ड जो इंपॉर्टेंस आती है that is optimum utilization of human resources. जितने ज़्यादा ह्यूमन रिसोर्सेज कोई फर्म हायर करती है तो उनको वेजेस या सैलरी भी उतनी ही पे करनी पड़ती है। और ह्यूज अमाउंट क्या करती है एक फर्म इन्वेस्ट करती है रिसोर्स पे जब उनको कोई हायर करना होता है रिक्रूटमेंट प्रोसेस पे, तो उस रिक्रूटमेंट प्रोसेस को, selection process, training process, development of employees में किसका पैसा लगता है, हमारी मैनेजमेंट का पैसा लगता है। तो अगर कोई कंपनी इतना पैसा लगा के एक राइट पर्सन को हायर कर रही है तो वो उससे क्या करेगी, ऑप्टिमम यूज भी करेगी, उसको प्रॉपर अच्छे से यूज भी करेगी कि हमने आपको इस पर्टिकुलर रोल के लिए किया है और हम आपसे ये सारी चीज़ों की उम्मीद रखते हैं। तो वो चीज़ किसके अंडर आती है, optimum utilization of human resource, कि जिस बंदे को जिस काम के लिए हायर किया गया है उससे वही काम कराया जाए और अच्छे से कराया जाए कि किसी और बंदे की जरूरत ही ना पड़े। तो ये भी किसके अंडर आता है, staffing के Need के अंडर आता है। नेक्स्ट जो आता है डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन कैपिटल। जो नेक्स्ट फंक्शन आता है staffing का वो आता है कि डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन कैपिटल। अब staffing है, स्टाफ से मतलब ही है कि ह्यूमन मैन पावर का, मैन पावर को हायर करना। तो एग्जिस्टिंग पर्सन के लिए भी डेवलपमेंट प्रोसीजर ढूंढना और जो न्यू हायर किए हैं उनके लिए भी डेवलपमेंट प्रोसीजर ढूंढना, उनकी करियर एडवांसमेंट ढूंढना, personal growth as well as individual growth के साथ साथ कंपनी की ग्रोथ को भी ढूंढना, ये किसका काम होता है, हमारी staffing का ही काम होता है।
नेक्स्ट आता है मोटिवेशन ऑफ ह्यूमन रिसोर्स। अब staffing कैसे मोटिवेट करता है? Staffing का ये भी फंक्शन होता है कि वो मोटिवेट करता रहे टाइमली अपने ह्यूमन रिसोर्सेज को। अगर आपकी ह्यूमन रिसोर्सेज, आपके एम्प्लॉयज हैप्पी हैं तो आपका जो जितना भी इंसेंटिव है या जितना भी आप फ्यूचर में प्रॉफिट कमा रहे हो या कमा आपका आपका करंट प्रॉफिट है वो भी क्या होगा, मैक्सिमाइज होगा। अब वो किस तरीके से मोटिवेट करते हैं, वो फाइनेंशियल टर्म में भी हो सकता है, वो नॉन फाइनेंशियल टर्म में भी हो सकता है। फाइनेंशियल टर्म में वो उनको बोनस दे के, टाइमली प्रमोशन दे के, टाइमली अप्रेजल दे के उनको इस तरीके से फाइनेंशियली वो सपोर्ट कर सकते हैं। और नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव उनको अच्छा वर्क स्पेस दे के, उनको, उनको अप्रेज करके, उनको डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करके भी क्या कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं। तो it depends on the culture to culture of the organisation कि किस तरीके के एम्प्लॉयज़ हैं, उनका क्या बिहेवियर है और वो किस तरीके से खुश होते हैं, किस तरीके से मोटिवेट होते हैं। ये भी किसका काम होता है, हमारे staffing फंक्शन का काम होता है। Last but not the least is building higher morale. Morale को इंक्रीज करना, इच्छा शक्ति को जगाए रखना भी किसका काम होता है, staffing का काम होता है। Staffing फंक्शन तभी अच्छे से काम कर पाएगा जब मैनेजमेंट कैपेबल होएगी उस चीज़ की इम्पोर्टेंस दिखाने के लिए कि उस पर्सन की इम्पोर्टेंस है किसमें, एंटरप्राइज में। अगर एंटरप्राइज या बिजनेस फर्म अपनी उस बंदे की इम्पोर्टेंस ही नहीं जान पाएगी तो कोई भी मोटिवेट नहीं हो पाएगा। तो वो मोटिवेशन कैसे आता है, वही फाइनेंशियल या नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स के थ्रू एक एम्प्लॉय को मोटिवेट किया जा सकता है। तो हायर मोराल किस और किस तरीके से इंक्रीज करते हैं, मैनेजमेंट अपॉर्चुनिटी देती है अपने एम्प्लॉयज़ को कि आप भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई आइडिया है तो we are happy to hear it. अगर आपका कोई भी ऐसा आइडिया जो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव के लिए है, पूरी ऑर्गेनाइजेशन को साथ लेके चलता है, तो वो भी क्या करेगा, हम उसको सुनने के लिए तैयार हैं। तो इस तरीके से staffing क्या करता है, मदद करता है एम्प्लॉयज़ के मोराल को इंक्रीज करने में। I hope आपको staffing की नीड एंड इम्पोर्टेंस भी अच्छे से समझ में आ गई होगी। आज के लास्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं जो कि है staffing as a part of human resource management. की staffing को क्यों बोला गया है कि वो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का पार्ट है, क्यों बोला गया है? क्योंकि human resource management is the strategic approach to the effective and efficient management of people in a company और ऑर्गेनाइजेशन। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट जो है एक ऐसी अप्रोच है, ऐसी स्ट्रेटेजी होती है हर मैनेजमेंट की जिसका मकसद होता है कि वो पीपल को जो उन्होंने कंपनी में हायर किए हैं, जो एम्प्लॉयज़ उनके अंडर काम करते हैं, उनसे इफेक्टिवली और एफिशिएंटली मैनेज कर पाए और ऑर्गेनाइजेशनल उनसे गेन कर पाए और उनको financial and non financial incentives दे के मोटिवेट कर पाए। It is designed to maximize employees' performance in a service of employer's strategic objective. ये एक ऐसा पार्ट होता है मैनेजमेंट का, जिसका मकसद होता है कि एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को किस तरीके से मैक्सिमाइज किया जाए। ये सब क्या होती है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की स्ट्रेटेजी होती है। क्या फीचर्स होते हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के? पहला फीचर होता है एक्सटेंशन ऑफ जनरल मैनेजमेंट। अब कोई बंदे, कितनी पीपल्स को आप हायर करोगे, एम्प्लॉयज को हायर करोगे, तो ऑब्वियसली कि आपकी मैनेजमेंट क्या हो जाएगी और इंक्रीज हो जाएगी। Includes the function of employment, training, development and compensation. जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है वो क्या है, कौन कौन से फंक्शन इंक्लूड करता है? एम्प्लॉयमेंट, न्यू फ्रेशर्स को हायर करना, उनको ट्रेन करना, उनको डेवलप करना और उनको कंपनसेशन भी देना, पैसा भी देना, सैलरी भी देना। It includes human orientation. Human orientation एक इंडिविजुअल को, एक फ्रेशर को या एक एम्प्लॉय को किस तरीके से प्रोफेशनली डेवलप किया जाए, वो भी किसका काम होता है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का काम होता है। डिफरेंट डिफरेंट ओरिएंटेशन प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं हर ऑर्गेनाइजेशन में, जिससे एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के बारे में पता चले, अपनी स्किल्स को किस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं उसके बारे में पता चले। It is concerned with employees both as individual and also as group. जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है वो individual as well as as a whole भी क्या करता है, दोनों के साथ ही वो कंसर्न होता है। वो अगर इंडिविजुअल की ग्रोथ पर ध्यान दे रहा है तो उसका ये मकसद भी है कि वो इंडिविजुअल सबको साथ लेके पूरी ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ में भी रिजल्ट करे। तो ये था features of human resource management. Next आता है करेक्टरिस्टिक्स या features of human resource management. क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं? पहली है पीपल सेंटर्ड। जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट होता है वो क्या होती है, पीपल सेंटर्ड होती है, स्टाफ के लिए होती है, एम्प्लॉयज के लिए होती है। ये ऐसी कैटेगरी होती है पर्सनल की जिसमें टॉप से लेके बॉटम मैनेजमेंट के सारी मैनेजमेंट इंक्लूड होती है। पहला होता है ब्लू कॉलर वर्कर्स, वो वर्कर्स जो मशीन पे काम करते हैं या जिनका काम गुड्स को लोड और अनलोड करना होता है। नेक्स्ट आते हैं व्हाइट कॉलर वर्कर्स, वो वर्कर्स जो क्लरिकल काम करते हैं उनको बोलते हैं हम व्हाइट कॉलर वर्कर्स। फिर आते हैं managerial and non managerial person, ऐसे पर्सन जो मैनेजमेंट को भी सपोर्ट करते हैं और वो पर्सन जो मैनेजमेंट है उनको सपोर्ट करते हैं, टाइमली मीटिंग शेड्यूल्स करा के, टाइमली उनको पेपर वर्क प्रोवाइड करा के, वो सब भी किसके अंडर आते हैं, हमारे ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर आते हैं। Last but not the least, जो प्रोफेशनल होते हैं कंपनी के, चार्टर अकाउंटेंट हो गया, कंपनी सेक्रेटरी हो गया, तो ये सब भी किसके अंडर आते हैं, पीपल सेंटर्ड के अंडर आते हैं। Next, responsibility of management. Staffing क्या एक बेसिक फंक्शन है मैनेजमेंट का, जो मैनेजर कॉन्टिन्यूसली क्या करता है, कंटिन्यूसली हर लेवल पे रिक्वायर्ड होता है। और जो मैनेजर होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो एसोसिएट्स के साथ कनेक्ट में रहे, उनके रिक्रूटमेंट की उसको किस टाइम पे कौन से रिक्रूट की ज़रूरत है, किस तरीके से वो सिलेक्शन करना चाहता है, क्या उसकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, इन सब की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, मैनेजर्स की होती है।
नेक्स्ट आता है human skills. Staffing is mainly concern with different types of training and development of human resources. Human skills को कैसे डेवलप करना है, अपने एम्प्लॉयज को कैसे डेवलप करना है as a individual as well as a whole, ये भी किसका काम होता है, हमारे staffing फंक्शन का काम होता है। कंटिन्यूअस फंक्शन, staffing एक कंटिन्यूअस फंक्शन है, ऐसा नहीं है कि आपने एक बार हायर कर लिया तो वो सदियों चलेगा, नहीं, कोई बंदा कभी बीच में रिजाइन भी डाल के जा सकता है अगर वो सेटिस्फाई नहीं होता है, या कोई पर्सनल रीजन की वजह से, वजह से भी वो कंपनी को छोड़ सकता है। तो उसकी जगह को फिल करने के लिए आप सडन करोगे, सडन रिक्रूट हायर करोगे तो वो बहुत क्या हो जाता है, प्रॉब्लम हो जाता है। इसीलिए जो एक staffing प्रोसेस है वो कंटिन्यूअस या परसुएसिव फंक्शन कहलाता है, जो हर मैनेजर को टाइमली फॉलो करना पड़ता है। Therefore he is responsible for managing all workers in order. इसीलिए जो मैनेजर है वो क्या होता है, सारे वर्कर्स को, वर्कर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है कि उनसे किस तरीके से काम कराना है, और जितना भी ऑब्जेक्टिव है not as an individual process but as a whole organisation, उसको किस तरीके से फॉलो किया जाए, ये भी किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। आज के लिए इतना ही। आई होप आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा, but still if you have any doubt feel free to comment. हम अपने नेक्स्ट चैप्टर में staffing प्रोसेस को पढ़ेंगे। Till then stay safe, thank you for watching. Please like, share and subscribe our channel for more videos.